नमस्कार, आप देख रहे हैं VK news, मैं हूं आपके साथ नदीम अहमद। खुद को फिल्म क्रिटिक और बॉलीवुड स्टार्स को ट्रोल करने वाले एक्टर कमाल आर खान बीते दिनों गिरफ्तार हुए थे। मलाड पुलिस स्टेशन में दर्ज मामले को लेकर उनकी गिरफ्तारी हुई थी। ये गिरफ्तारी उनके एक विवादित ट्वीट के कारण हुई थी। इस मामले में मलाड पुलिस ने एक्टर को एयरपोर्ट से डिटेन करने के बाद कमाल आर खान के साथ पूछताछ भी हुई थी। जब KRK बाहर आए तो उन्होंने एक ट्वीट किया था। अपने इस ट्वीट में उन्होंने बताया था कि वो वापस आ गए हैं। लोग KRK के इस ट्वीट को देखने के बाद ये मान रहे थे कि अब बॉलीवुड वालों की खैर नहीं है। हालांकि शाम होते होते KRK के सुर ही बदल गए। पहले ट्वीट में जहां KRK बदला लेने जैसी बातें कर रहे थे, लेकिन शाम तक KRK ने उस ट्वीट को डिलीट कर दिया और एक नया ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा था, मैं वापस लौट आया हूं और सुरक्षित अपने घर पर हूं। मुझे किसी से बदला लेने की कोई जरूरत नहीं है। मेरे साथ जो भी बुरी चीजें हुई मैंने उसे भुला दिया है। मैं मानता हूं कि यह मेरी किस्मत में लिखा था। ये तो थी पुरानी बात, लेकिन अब एक बार फिर KRK अपने एक ट्वीट को लेकर चर्चा में आ गए हैं। हालांकि ये ट्वीट एक्टर के हर बार की ट्वीट से बिल्कुल अलग है। जी हां, इस ट्वीट को देखने के बाद सभी हैरान रह गए हैं। अब आप भी ये सोच रहे होंगे कि आखिर इस ट्वीट में कमाल आर खान ने आखिर ऐसा क्या लिख दिया है। तो चलिए आपको समय ज्यादा ना बर्बाद करते हुए बताते हैं। इस ट्वीट के बारे में दरअसल KRK ने जो ट्वीट किया है उसमें KRK ने लिखा है, मैं छोड़ता हूं, विक्रम वेधा आखिरी फिल्म है। मैं समीक्षा करूंगा। मेरी समीक्षाओं पर भरोसा करने और मुझे बॉलीवुड के इतिहास में सबसे बड़ा आलोचक बनाने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मुझे आलोचक के रूप में मैं स्वीकार करने के लिए नहीं, बल्कि मेरी समीक्षाओं को रोकने के लिए मेरे खिलाफ इतने मामले दर्ज करने के लिए सभी बॉलीवुड पीपल को धन्यवाद। अब KRK के इस ट्वीट पर लोग अपने अपनी रिएक्शन देते नजर आ रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है, आखिर करवा ही दिया इसका भी मुंह बंद, देख ली बॉलीवुड की ताकत, बहुत उड़ रहा था, डर गया KRK biggest critic ETC ETC। आखिरकार खुश उतना ही होना चाहिए जितना बाद में रो सको। वहीं एक और यूजर ने लिखा, क्यों भाई ऐसा क्या हो गया, मत छोड़िए बिना कोई रीजन बताए, इसके पीछे वजह क्या है। इसके साथ ही एक और यूजर ने लिखा, लोल KRK हर महीने 3 बार छोड़ देते हैं। आपको बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब KRK ने छोड़कर जाने की बात की है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में भी उन्होंने कहा था कि अगर सूबे में योगी आदित्यनाथ फिर से मुख्यमंत्री बनते हैं तो वो देश छोड़ देंगे। हालांकि KRK अपने इस बयान से भी पलट गए थे। अब देखना होगा कि इस बार KRK के इस ट्वीट के बाद से फैंस का क्या रिएक्शन आता है। तो जल्दी जल्दी अपने रिएक्शन हमें कमेंट करके जरूर बताइए। देश और दुनिया की ऐसे ही तमाम बॉलीवुड की खबरों को देखने के लिए बने रहें VK news के साथ। धन्यवाद।
VK news, राष्ट्र के नाम।